हेलो फ्रेंड्स, मैं मीनू आप सभी का स्वागत करती हूँ अपने चैनल पर। आज मैं आपके साथ सलवार की कटिंग और स्टिचिंग शेयर करूँगी। तो इसके लिए मैंने कॉटन का दो मीटर फैब्रिक लिया है। ये सलवार हम दो मीटर फैब्रिक में बनाएंगे। इसके लिए फैब्रिक को विड्थ वाइज टू फोल्ड में रख लिया है। तो सबसे पहले हम इसमें से बेल्ट निकालेंगे। तो बेल्ट की लेंथ के लिए हम आठ इंच पे मार्क करेंगे। तैयार बेल्ट रहेगा छः इंच का और दो इंच हमने एक्स्ट्रा लिया है। डेढ़ इंच ऊपर नेफे का फोल्ड हो जाएगा और हाफ इंच नीचे सिलाई में जाएगा। बेल्ट की चौड़ाई के लिए जो भी हिप राउंड होगा उसको टू से डिवाइड करेंगे और उसमें फोर इंच प्लस करेंगे। तो यहाँ पर हिप राउंड है थर्टी सिक्स इंच, टू से डिवाइड करने से होगा अठारह इंच और उसमें फोर प्लस करेंगे तो हो जाएगा ट्वेंटी टू इंच। तो इस तरह से यहाँ पे हम ट्वेंटी टू इंच पे मार्क करेंगे। बट मेरे पास फैब्रिक की चौड़ाई थोड़ी सी कम है, यहाँ पर चौड़ाई है बीस इंच, तो दो इंच का हम यहाँ पर जोड़ लगा लेंगे। बेल्ट की लेंथ के लिए जो आठ इंच पे मार्क किया था उसको स्केल की हेल्प से सीधा कर लेंगे और सेम मार्किंग पर कटिंग करेंगे। तो ये बेल्ट की कटिंग कर ली है, इसको हम अलग कर देंगे। अब जो फैब्रिक बचा है उसे हम पहले लेंथ वाइज फोल्ड करेंगे और फिर विड्थ वाइज फोल्ड करेंगे। तो ये फैब्रिक अब फोर फोल्ड में हो गया है। ये बंद वाली साइड मेरी तरफ है और ओपन वाली साइड सामने की तरफ है। बंद वाली साइड से सलवार की लेंथ के लिए मार्किंग करनी है। तो जो भी हमें फुल लेंथ रखनी है उसमें से छः इंच बेल्ट का माइनस करेंगे और एक इंच प्लस करेंगे। तो यहाँ पर मुझे फुल लेंथ रखनी है थर्टी एट इंच, उसमें से मैंने छः इंच बेल्ट का माइनस किया है तो हो गया थर्टी टू इंच और एक इंच उसमें प्लस किया है तो थर्टी थ्री इंच पे मैंने निशान लगाया है। अब यहाँ से मोरी या पोंछे के लिए मार्किंग करेंगे। तो जितनी भी मोरी हमें रखनी है उसका हाफ करेंगे और डेढ़ इंच प्लस कर देंगे। तो यहाँ मैंने साढ़े सात इंच पे मार्क किया है। सामने की तरफ फैब्रिक की ओपन वाली साइड है तो ओपन वाली साइड से फैब्रिक की फुल लेंथ को मेजर करेंगे और उसका सेंटर पॉइंट निकालेंगे। तो यहाँ पर फैब्रिक की फुल लेंथ है थर्टी सिक्स इंच और उसका हाफ हुआ एटीन इंच, तो सेंटर पॉइंट एटीन पे एक मार्क करेंगे। अब मोरी के पॉइंट से इस पॉइंट को मिलाते हुए एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अब ये जो इस तरफ फैब्रिक बचा है इस पर हम अपने आसन के लिए मार्किंग करेंगे। तो जो भी हिप राउंड होगा उसका थर्ड पार्ट लेना है, उसमें से छः इंच बेल्ट का माइनस करेंगे और एक से दो इंच प्लस करेंगे। तो यहाँ पर हिप राउंड है थर्टी सिक्स इंच, उसका थर्ड पार्ट हुआ ट्वेल्व इंच, बेल्ट का माइनस करने पे होगा छः इंच और उसमें दो इंच प्लस करेंगे तो हो जाएगा आठ इंच। तो इस तरह से मैंने यहाँ पर आठ इंच पे मार्क किया है। ये साइड पैनल है, इसे सेंटर पैनल के दोनों तरफ अटैच करेंगे, इससे सलवार का घेर और अच्छा हो जाएगा। और ये जो फैब्रिक है वो हमारा एक्स्ट्रा फैब्रिक है। तो अब सेम मार्किंग पर कटिंग करेंगे। ये मैंने कटिंग कर ली है। ये साइड पैनल है, ये यहाँ पर ऊपर जुड़ेंगे और ये जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है इसमें से हम अपनी मोरी बनाएंगे और बेल्ट में जॉइंट लगाएंगे। तो ये मैंने एक्स्ट्रा फैब्रिक को हटा लिया है और ये जो पैनल्स है वो यहाँ पर जुड़ेंगे।
ये नीचे मोरी है, ये ऊपर चुन्नट आएंगे और ये बेल्ट। तो कटिंग होने के बाद कुछ इस तरह से सलवार दिखेगी। अब हम stitching देखते हैं। तो पहले हम बेल्ट तैयार करेंगे। तो इसके लिए जो हमारे पास एक्स्ट्रा फैब्रिक बचा था उसको हम लेंगे और इसमें दो इंच का जो हमें जोड़ लगाना था वो लगाएंगे। तो ये हाफ इंच इसके ऊपर बढ़ा के रखेंगे फैब्रिक को। ये सिलाई में जाएगा और फिर दो इंच पे निशान लगाएंगे। ये बेल्ट में जोड़ लगाने के लिए पट्टी कट कर ली है। अब इन दोनों पट्टियों को बेल्ट के दोनों सिरों पर सीधी तरफ रखकर सिलाई लगानी है। तो ये मैंने जोड़ लगा लिया है। यहाँ पर आधे इंच की दूरी पर सिलाई लगाएंगे, ऊपर की तरफ एक इंच का गैप रखेंगे और फिर सिलाई लगाएंगे। तो यहाँ से आधे इंच पर सिलाई लगाएंगे, एक इंच की गैप रखेंगे और फिर नीचे सिलाई लगाएंगे। यहाँ पर दो से तीन बार सिलाई लगाकर पक्का कर लेंगे। तो ये मैंने सिलाई लगा ली है। अब हमने जो गैप रखा था उसको इस तरह से ओपन करेंगे और फैब्रिक को साइड में करके इसके ऊपर एक और सिलाई लगाएंगे। तो यहाँ पर मैंने सिलाई लगा ली है। अब हाफ इंच और फिर एक इंच इस तरह से डेढ़ इंच का फोल्ड करते हुए चारों तरफ सिलाई लगा लेंगे और नेफा तैयार कर लेंगे। ये बेल्ट तैयार हो गया है। ये मैंने सेंटर पैनल लिया है, इसके साथ हम साइड के पैनल को अटैच करेंगे। तो सेंटर पैनल की राइट साइड के ऊपर हम साइड के पैनल को रखेंगे दोनों तरफ और सीधी सिलाई लगाकर इसको अटैच कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने दोनों ही साइड पैनल को अटैच कर लिया है। इसी तरह से हम दूसरा पार्ट भी रेडी कर लेंगे। यहाँ पर मैंने दोनों ही पार्ट के साथ साइड के पैनल को अटैच कर लिया है। अब ऊपर की तरफ इसमें हम प्लेट्स बनाएंगे। तो जो प्लेट्स हम बनाएंगे उसका जो फेस है वो फ्रंट वाले आसन की तरफ रहेगा। तो ये प्लेट्स हमें इतनी डालनी है कि जो बेल्ट के साइड है वहाँ तक आए। तो मैं आपको प्लेट्स डालकर दिखाती हूँ। तो ये एक पार्ट मैंने लिया है, इसको ओपन करके रखेंगे तो मैं आपको थोड़ा नज़दीक से दिखाती हूँ। तो यहाँ पर हम प्लेट्स बनाएंगे। जो आसन हमें फ्रंट की तरफ रखना है उसमें एक इंच आगे से छोड़कर फ्रंट आसन की तरफ फेस करते हुए हमें प्लेट्स बनानी है।
तो ये फ्रंट साइड की प्लेट्स बन गई है। अब हम पीछे के आसन की तरफ भी दो प्लेट्स बनाएंगे, तो उसका फेस हम पीछे वाले आसन की तरफ ही करेंगे। अब इस पार्ट को बेल्ट के बराबर रख के देखेंगे तो देखिए बिल्कुल बराबर आ रहा है। अब इसी तरह से हम दूसरे वाले पार्ट को भी रेडी कर लेंगे। तो ये दूसरे पार्ट में भी मैंने प्लेट्स ले ली है। अब इन प्लेट्स पर हम सिलाई लगा लेंगे। तो ये देखिए दोनों ही पार्ट पर मैंने सिलाई लगा ली है। अब दोनों ही पार्ट की राइट साइड अंदर की तरफ हो इस तरह से रखना है और दोनों तरफ के आसन पर सिलाई लगानी है। ये मैंने दोनों तरफ के आसन पर सिलाई लगा ली है। अब हम इसको बेल्ट के साथ अटैच करेंगे। तो ये देखिए ये बेल्ट है, बिल्कुल इसके बराबर आ रहा है। तो ये बेल्ट के सेंटर के साथ आसन को मिलाते हुए हम इस तरह से रखेंगे और गोलाई में पूरे ही बेल्ट पर सिलाई लगा लेंगे। ये मैंने बेल्ट अटैच कर लिया है। अब हम इसकी मोरी बनाएंगे। तो इसके लिए मैं आपको थोड़ा नज़दीक से दिखाती हूँ। यहाँ पर मैंने एक सीधी पट्टी ले ली है और एक पेस्टिंग पेपर का पीस लिया है मोरी के बराबर। तो इसको हम फैब्रिक पर पेस्ट कर लेंगे चारों तरफ थोड़ा थोड़ा मार्जिन छोड़ते हुए, और जो इसकी चौड़ाई है वो डेढ़ इंच की है। तो ये मैंने इसे फैब्रिक पर पेस्ट कर लिया है। अब हम इसे सलवार के राइट साइड पर रखेंगे और एक सीधी सिलाई लगा लेंगे और जो इसकी दूसरी साइड है उसको भी हम इस तरह से फोल्ड करके सिलाई लगा लेंगे और फिर इसको हम रॉन्ग साइड में टर्न करेंगे। फिर इसके ऊपर वाली साइड में एक सिलाई लगाएंगे और मोरी में जो डिज़ाइन आपको बनानी है वो बना लेंगे। तो यहाँ पर ये मैंने मोरी तैयार कर ली है। अब सलवार को रॉन्ग साइड में टर्न करेंगे। मोरी से फैब्रिक को मिलाते हुए एक इंच का मार्जिन छोड़कर इनर लेग की सिलाई लगा लेंगे। तो ये है सलवार का फाइनल लुक। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.